हेलो बच्चों, क्या हाल चाल? बढ़िया एकदम। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज की basic term, carriage inward, freight inward, cartage inward. मेरा नाम है मोहित और आप लोग देख रहे हैं आपका अपना चैनल Accounts Vala. तो चलिए देखते हैं बच्चों, carriage inward, freight inward और cartage inward तीनों का सेम मीनिंग है, इसलिए मैंने तीनों को ऑब्लिक करके लिखा है, स्ट्रेस लगा के लिखा है। आइए पहले रीड कर लेते हैं, फिर समझाता हूँ। These are the transportation cost of bringing raw material या फिर finish goods to the firm's warehouse और इन फैक्ट्री। सिंपल बोल रहा है, carriage inward हो या freight inward हो या cartage inward हो, ये आपकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है, जो भाड़ा, हिंदी में बोलते हैं भाड़ा, ये आपकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है, माल लाने का भाड़ा है। या तो वो कच्चा माल हो सकता है डेट इज रॉ मटेरियल, या फिर वो फिनिश गुड्स हो सकते हैं जिनको आप आगे बेचेंगे। तो these are the transportation cost of bringing raw material या फिनिश गुड्स, कहाँ पे? To the firm's warehouse. Warehouse मतलब गोडाउन, वेयरहाउस मीन्स बच्चों गोडाउन। फर्म के वेयरहाउस तक लाने में या फैक्ट्री में लाने में जो आपकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट खर्च होती है उसको हम नाम देते हैं carriage inward या freight inward या cartage inward. देखते हैं example. ये फर्म ए है, ये फर्म बी है। आपने, आपकी फर्म ए है, आप फर्म बी से सामान खरीद रहे हैं, आप फर्म बी से सामान खरीद रहे हैं, मैं आपकी बात कर रहा हूं, आपकी फर्म ए है और फर्म बी आपको माल बेच रही है, तो आप सामान खरीद रहे हैं, आप purchase कर रहे हैं, आप purchase कर रहे हैं किससे? फर्म बी से। अब फर्म बी से आपने रुपीस पांच लाख के गुड्स खरीदे, पांच लाख के गुड्स purchase करे, और इनको आपकी फैक्ट्री तक लाने में, इन गुड्स को आपकी फैक्ट्री तक लाने में दस हजार रुपए की ट्रांसपोर्टेशन लगी, दस हजार रुपए तक का भाड़ा लगा। तो इस दस हजार को हम बोलेंगे या तो कैरेज बोल दो बच्चों, या कार्टेज बोल दो, या फ्रेट बोल दो। और चूंकि ये माल लाने का भाड़ा है, लाना मीन्स आपकी फैक्ट्री माल आ रहा है, आना मतलब इन, तो इसे बोलते हैं carriage inward या cartage inward या freight inward. Inward वर्ड क्यों आया? क्योंकि माल आ रहा है, आने को बोलते हैं ना, may I come in ma'am, may I come in sir, याद करिए आप लोग क्लास में बोलते हैं। तो सेम वही चीज, माल आपकी फैक्ट्री में आ रहा है मीन्स लाने का भाड़ा, तो इसे हम बोलेंगे carriage inward या cartage inward या freight inward. अब यहीं से एक कॉन्सेप्ट मैं आपको और निकालता हूं। अब आप मान लीजिए आपकी फर्म ये है, ये आपकी फर्म है फर्म ए, और ये आपका कस्टमर है, ये आपका कस्टमर है, इसका नाम है मिस्टर रोहन। इसने आपसे रुपीस टेन थाउजेंड का माल खरीदा है, टेन थाउजेंड का माल खरीदा है।
यानी आपने इसको टेन थाउजेंड रुपीज़ की सेल्स करी है, sale करी है आपने टेन थाउजेंड रुपीज़ की। और अब ये बोल रहा है कि आप मेरे को गुड्स मेरे घर तक पहुंचा दो, तो आप बोले कोई दिक्कत नहीं, हम पहुंचा देंगे। बोला मैं किराया नहीं दूंगा, लेकिन उनका ये आपको बोला है टेन थाउजेंड रुपीज़ गुड्स के तो दूंगा, लेकिन जो आप मेरे घर तक पहुंचाएंगे माल उसका मैं आपको किराया नहीं दूंगा। तो अब आप बताइए, आप जो अपने कस्टमर के घर तक माल पहुंचाएंगे, आपका भाड़ा खर्च होगा, आपका भाड़ा खर्च होगा, आपका किराया लगेगा, आपकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट लगेगी। तो आप ये गुड्स जो अपने कस्टमर के घर तक पहुंचाएंगे, इसमें जो अपना ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट खर्च करेंगे, इसमें जो आपका भाड़ा खर्च होगा, उसको हम बोलते हैं कार्टेज या कैरेज या फ्रेट। आगे बताओ बच्चों क्या बोलेंगे? आउटवर्ड। कीवर्ड क्या आया? आउटवर्ड। ये आपका इनवर्ड नहीं है, ये आपका आउटवर्ड है। इनवर्ड क्या था? जो माल लाने का भाड़ा था। आउटवर्ड क्या है? जो माल हम अपने कस्टमर को बेच रहे हैं और हम बोल रहे हैं कि हम आपको फ्री डिलीवरी कर रहे हैं, होता ना फ्री होम डिलीवरी, कि हम आपको घर तक पहुंचाएंगे माल। तो जो हमारी फ्री होम डिलीवरी पे कॉस्ट आती है, जो हम अपना खर्चा करते हैं फ्री होम डिलीवरी के लिए, जो हमारी ट्रांसपोर्टेशन खर्च होती है फ्री होम डिलीवरी के लिए, वो होता है हमारा कैरेज या कार्टेज या freight outward. Inward लाने का, आउटवर्ड माल अपने कस्टमर के घर तक पहुंचाने का। तो मुझे उम्मीद है तो मुझे उम्मीद है बच्चों आपको ये अच्छे समझ में आ गई होगी टर्म कि carriage inward क्या है और carriage outward क्या है। Carriage inward हो या freight inward हो या cartage inward हो, इनवर्ड वाले खर्चे माल लाने के हैं फैक्ट्री में या गोडाउन तक, और आउटवर्ड वाले खर्चे माल अपने कस्टमर के घर तक पहुंचाने के हैं। यानी ये खर्चा होता है आपकी purchase पे और ये खर्चा होता है आपकी sale पे। जो carriage inward है वो आपकी purchase पे खर्चा हो रहा है, जो आप गुड्स खरीद के ला रहे हैं, और जो carriage outward है वो आपकी sale पे हो रहा है, जो आप माल बेच रहे हैं अपने कस्टमर के घर जो गुड्स पहुंचा रहे हैं, वो है आपका carriage outward. तो कैरेज, फ्रेट, कार्टेज तीनों का मतलब एक ही है। अगर इनवर्ड है तो purchase कॉस्ट है कि माल लाने का भाड़ा, आउटवर्ड है तो सेल्स की आपकी expense है, माल बेचने का भाड़ा, कस्टमर के घर माल पहुंचाने का भाड़ा या ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट। तो मुझे उम्मीद है बच्चों आपको टर्म समझ में आ गई होगी। अब आपको इनमें कोई डाउट नहीं होगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, tata, bye bye.